हाय दोस्तों, गुड इवनिंग। आई होप आप लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। यूट्यूब चैनल पर CCEI With Job में आप लोग का हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। आज का जो टॉपिक है, आज का टॉपिक है MPESB HIGH SCHOOL TET का syllabus. तो डिटेल कराते हैं एमपी का syllabus. MPESB का जो फुल फॉर्म है Madhya Pradesh employee selection board. MPESB, M से मध्य प्रदेश, एमपी से मध्य प्रदेश, ई से एम्प्लॉई, एस से सिलेक्शन, बी से बोर्ड। फर्स्ट पेपर की बात कही जाए तो फर्स्ट पेपर यहाँ पे यहाँ भाग बताया गया है, चार भाग हैं। विषय वस्तु के बारे में इधर दिया गया है और यहाँ पे प्रश्नों की संख्या है, कुल अंक यहाँ पे बताया गया है। फर्स्ट पेपर आपका तीस नंबर का आएगा और तीस नंबर में, और यहाँ पे आपके सब्जेक्ट यहाँ पे डिवाइड किए गए और आपका एक सौ बीस नंबर का आपके syllabus, आपका जो सब्जेक्ट है, कोई भी सब्जेक्ट आपके सब्जेक्ट से एक सौ बीस नंबर का क्वेश्चन आएँगे और तीस नंबर का आपका फर्स्ट पेपर यहाँ से सब इंक्लूड होंगे। तो सामान्य हिंदी में कहा जाए तो सामान्य हिंदी में आपका आठ एम सी क्यू आएँगे और आपका आठ नंबर के होंगे, आठ मार्क होगा उसका। और सामान्य अंग्रेजी में भी क्या है, पाँच एम सी क्यू आएँगे और उसका भी जो मार्क होगा पाँच क्या है, पाँच नंबर का ये भी होगा। समान ज्ञान व समसामयिक जो होगा, घटना घटनाक्रम, तार्किक एवं आंकिक योग्यता, ये भी आपका सेवन एम सी क्यू होगा और यहाँ पे सेवन मार्क का होगा। आपका है शिक्षा शास्त्र जो पेडागाजी है, ये है आपका सबसे ज़्यादा यहाँ पे पेडागाजी देगा, वो है दस एम सी क्यू आएगा, दस क्वेश्चन आएगा, वो भी दस आपका क्या है मार्क का होगा। तो टोटल यहाँ पे जो भी क्वेश्चन होंगे पूरे तीस क्वेश्चन होंगे और जो इसमें टोटल नंबर होगा तीस नंबर का होगा। एक सौ बीस नंबर का आपके जो एक सौ बीस नंबर है आपके syllabus से, जैसे आपका जो भी हिंदी है, इंग्लिश है, होम साइंस है, तो आपके syllabus से एक सौ बीस नंबर के क्वेश्चन आएँगे। चलते हैं अब syllabus, फर्स्ट पेपर के syllabus की ओर, उसको देख लेते हैं क्या क्या syllabus के अंतर्गत बताया गया फर्स्ट पेपर में। यहाँ पे बात कही गई कुल अंक तीस है आपके, जो तीस नंबर के क्वेश्चन आएँगे इस सभी इस टॉपिक के अंतर्गत आएँगे। भाग अ में बताया गया है सामान्य हिंदी, जनरल हिंदी है, आपका विलोम शब्द ही, विलोम शब्द है, शब्दावली है, व्याकरण है, समा क्या है, समार्थक शब्द है, समार्थक शब्द है और वाक्यों का अनुवाद है, रिक्त स्थान व त्रुटि का पता लगाना, परिच्छेद है, वाक्यांश है, मुहावरे हैं, बहुवचन आदि ये सभी हैं। आपके ये सामान्य हिंदी के अंतर्गत ये टॉपिक है, इसे सब पढ़ना है। अब आते हैं सामान्य अंग्रेजी में। आपके सामान्य अंग्रेजी में क्या कौन कौन से टॉपिक है जो इससे क्वेश्चन बनते हैं, बनेंगे। तो वर्ब है, टेंस है और वॉइस है, सब्जेक्टिव, सब्जेक्ट वर्ब है, एग्रीमेंट है, आपका आर्टिकल्स है, कॉम्प्रिहेंसिव है, कंप्रीहेंशन है, फिल इन द ब्लैंक है, एडवर्ब है, एरर आपका करेक्शन है, सेंटेंस है और री अरेंजमेंट है, अनसीन है और पैसेज है और वोकैबुलरी है, आपका एंटोनिम सिनोनिम है, ग्रामर है, आइडियाज एंड फ्रेज है, फ्रेज है। अब आगे चलते हैं क्वेश्चन की ओर। आगे है जो तीसरा पॉइंट है आपका सामान्य ज्ञान व समसामयिकी घटनाक्रम से है। समसामयिक मामले व राष्ट्रीय व अंतर्राष्ट्रीय के महत्व घटनाएँ, भारत का इतिहास व भारत के राष्ट्रीय आंदोलन के बारे में, भारतीय व संसार का भूगोल, भारत व संसार का भौतिक सामाजिक आर्थिक भूगोल, भारतीय राजनीतिक व शासन शासन तंत्र, संविधान, राजनीतिक तंत्र, पंचायती राज, सार्वजनिक मुद्दे, धाराएँ व अधिकार, आर्थिक व सामाजिक विकास, सतत विकास, गरीबी, समावेशन, जनसांख्यिकी, सामाजिक क्षेत्र में पहले, सामाजिक क्षेत्र में पहले। आगे पॉइंट है कि पर्यावरण, पारिस्थितिकी, जैव विविधता, मौसम में बदलाव, सामान्य विज्ञान आधारित सामान्य मुद्दे, भारतीय संस्कृति और इसके अंतर्गत है राष्ट्रीय व अंतर्राष्ट्रीय खेलकूद, ये सभी पॉइंट से क्वेश्चन बनेंगे। एमपी का मध्य प्रदेश का इतिहास आएगा और उसमें भूगोल व राजनीतिक होगा इसमें, और एमपी का आर्थिक व सामाजिक विकास के बारे में भी यहाँ से भी क्वेश्चन इसमें एमपी स्पेशल में है, तो इसमें आपको ये सब पॉइंट पढ़ना होगा। एमपी का इतिहास, उनके वो भूगोल व राजनीतिक और एमपी का आपका आर्थिक व सामाजिक विकास, यही पॉइंट इतने ही हैं जो कि एमपी का स्पेशल है। पॉइंट है तार्किक एवं अतार्किक योग्यता। तार्किक योग्यता, तार्किक योग्यता के अंतर्गत सामान्य मानसिक व विश्लेषणात्मक योग्यता, शाब्दिक तर्कयुक्त रीजनिंग, रीजनिंग संबंध व पदानुक्रम, एनालॉजी, दावा, सत्य कथन, कोडिंग व डिकोडिंग, स्थितिजन्य तर्क श्रृंखला, पैटर्न जिसमें शब्द और वर्ग शामिल हो, ये क्या है कि इसके अंदर तार्किक योग्यता के अंतर्गत आएँगे। और यहाँ पे है आंकिक योग्यता। आंकिक योग्यता के अंतर्गत दो या तीन आयामी वेन आरेख, जनसंख्या पैटर्न, श्रृंखला अनुक्रम, संख्याओं संबंधी आधारभूत ज्ञान, अंक गणिती, आवृत्ति, आंकड़ों की व्याख्या, आलेख, ग्राफ व तालिका, आंकड़ों की पर्याप्तता, विभिन्न संदर्भों में दिशा, ज्ञान व विश्लेषण की व्याख्या। अब आ जाते हैं पांचवें पॉइंट पे पैडागाजी। पेडागाजी के अंतर्गत क्या है? पाठ्यचर्या पॉइंट के अंतर्गत है अर्थ सिद्धांत, पाठ्यचर्या, संगठन के प्रकार, दृष्टिकोण। अब है पॉइंट योजना। योजना के अंतर्गत है अनुदेशन योजना, वार्षिक योजना, इकाई योजना, पाठ्य योजना। सौ में देखते हैं अनुदेशन सामग्री व संसाधन, पाठ्य पुस्तकें, अभ्यास पुस्तिकाएँ, पूरक सामग्री के अंतर्गत क्या है? दृश्य श्रव्य सामग्री, सहायक सामग्री, प्रयोगशाला है, पुस्तकालय है, क्लब है, संग्रहालय, समुदाय सूचना व संप्रेषण तकनीकी। नेक्स्ट पॉइंट है द का मूल्यांकन।
मूल्यांकन का प्रकार है, उपकरण है, उनके क्या अच्छे टेस्ट की विशेषताएं हैं, सतत एवं समग्र मूल्यांकन कैसे किया जाएगा, शैक्षणिक उपलब्धि परीक्षण का विश्लेषण व व्याख्या कैसे किया जाएगा, इन सभी के बारे में पढ़ना है। समावेशित शिक्षा, विविधता को समझना, समावेशी शिक्षा के अंतर्गत है विविधता को समझना, क्या क्या उनकी अवधारणा व प्रकार, सामाजिक निर्माण के रूप में दिव्यांगता, दिव्यांगता के वर्गीकरण व इसके शैक्षिक प्रभाव, संवेदी अक्षमता, श्रवण अक्षमता व बधिरांधता। आगे पॉइंट है कि संज्ञानात्मक दिव्यांग दिव्यांगताएं, स्वलीनता, बौद्धिक दिव्यांगता एवं सीखने की विशिष्ट दिव्यांगता, शारीरिक दिव्यांगता, प्रमस्तिष्क घात, दिव्यांग बच्चों के संदर्भ में समावेशन का दर्शन। ये सभी पॉइंट क्या है, समावेशित शिक्षा के अंतर्गत हैं। देख लेते हैं समावेशन की प्रक्रिया क्या है। तो दिव्यांगता संबंधी मुद्दे, संवैधानिक प्रावधान, शिक्षा एवं तकनीकी। आगे पॉइंट है तीसरा कि संप्रेषण व चर्चा के अंतर्गत है संप्रेषण के सिद्धांत, संप्रेषण के प्रकार, संप्रेषण व भाषा, कक्षा में संप्रेषण, संप्रेषण में बाधाएं। शैक्षिक मनोविज्ञान के अंतर्गत क्या है पढ़ना, बच्चों की सीखने की रणनीतियाँ, सीखने को प्रभावित करने वाले कारक, अवधान व रुचि, बच्चे कैसे सीखते हैं। ये पूरे पॉइंट यहाँ पे कंप्लीट होते हैं। एम पी टेट के क्या है syllabus फर्स्ट जो तीस नंबर का क्वेश्चन है उसके अकॉर्डिंग जो टॉपिक है यहाँ पे ये कंप्लीट होते हैं। इतने से आपको तीस क्वेश्चन इसमें पढ़ने हैं, तीस क्वेश्चन यहीं से पूछे जाएंगे। तो I hope आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर कीजिएगा और हम पॉइंट वाइज इसमें वीडियो डालते जाएंगे। तो आज के लिए इतना ही। Thanks, thanks for watching.